नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डौक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि देखसामिथासोन टैबलेट का उप्योक किन कंडीशन्स में किया जाता है, Dexamethasone Tablet को कैसे लेना चाहिए और Dexamethasone Tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे की Dexamethasone Tablet की वज़े से होने वाले side effects को कैसे कम किया जा सकता है और Dexamethasone Tablet को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए और यह भी जानेंगे कि क्या वजन को बढ़ाने के लिए देक्सा मेथासोन टैबलेट को लेना चाहिए या नहीं देक्सा मेथासोन टैबलेट एक स्टेरोइट दवा है जिसका उपयोग एलर्जी बहुत प्रकार के त्वचा रोगों में जैसे डर्मेटाइटिस, एक्जिमा, सोराइसिस और त्वचा पर खुजली होने पर आधी कंडीशन्स में देक्सा मेथासोन टैबलेट का उपयोग कि इसके अलावा नजला होने पर, अस्थमा होने पर, रूमेटोड अर्थ्राइटिस और ओस्ट्यो आर्थ्राइटिस होने पर भी देक्सा मेथासोन टैबलेट का उपयोग किया जाता है इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशन्स है जिनमें आपका डॉक्टर Dexamethasone Tablet को लेने की सला दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की Dexamethasone Tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं अगर आप Dexamethasone Tablet का सेवन लंबे समय तक या ज्यादा डोज में करते हैं तो Dexamethasone Tablet की वज़े से side effects होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है अगर आपका डॉक्तर आपको Dexamethasone Tablet को केवल एक या दो सप्ताह के लिए लेने की सलाह देता है तो side effects होने का रिस्क भी कम ही होता है Dexamethasone Tablet की वज़े से उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिर्दर्द, पेट में बेचैनी, घबराहट और स्वभाव चिड़ चिड़ा हो सकता है वर depression भी हो सकता है इसके अलावा Dexamethasone Tablet की वज़े से चक्कर आना, शरीर में ठकान होना, भूप का बढ़ना, वजन का बढ़ना वनींद ना आने की समस्या भी हो सकती है कुछ व्यक्तियों में Dexamethasone Tablet की वज़े से हाथों व पेरों में सूजन भी हो सकती है और मासपेशियों में दर्ध हो सकता है लंबे समय तक Dexamethasone Tablet को लेने से शरीर की immunity कमजोर हो जाती है शरीर की immunity कमजोर होने की वज़े से कोई भी infection या कोई भी बीमारी आपको आसानी से बीमार कर सकती है अगर किसी व्यक्ति को कोई infection पहले से ही है तो Dexamethasone Tablet उस infection को ज्यादा गंभीर बना सकती है लंबे समय तक Dexamethasone Tablet का सेवन करने की वज़े से osteoporosis हो सकता है osteoporosis एक हड्यों का रोग है जिसमें शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है और हलके से pressure या गिरने की वज़े से भी हड्यों में fracture हो सकता है Dexamethasone Tablet की वज़े से blood sugar level अधिक हो सकता है और diabetes होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है Dexamethasone Tablet की वज़े से शरीर की घाव भरने की क्षमता कम हो सकती है और कोई चोट लगने के बाद घाव को भरने में लंबा समय लग सकता है लंबे समय तक Dexamethasone Tablet का सेवन करने से आखों में catrack या glucoma हो सकता है जिसकी वज़े से आखों की देखने की द्रिष्टी कम हो सकती है लंबे समय तक Dexamethasone Tablet का सेवन करने से शरीर की तवचा पतली हो सकती है और तवचा पतली होने की वज़़े से तवचा में दरारे पड़ सकती है का लेवल कम हो सकता है देक्सा मिथा सोन टैबलेट की वज़ा से गर्दन, चहरे, पेट और शरीर के अन्य हिस्सों में असामान्य रूप से फैट का जमाव हो सकता है जिसकी वज़ा से चहरे, पेट या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है देकसा मिथा सोन टैबलेट को बच्चों को लंबे समय तक देने से बच्चों की ग्रोथ प्रभावित हो सकती है और बच्चों की ग्रोथ धीमी या कम हो सकती है देकसा मिथासोन टैबलेट की वज़े से शरील पर बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है और महिलाओं में चहरे पर भी बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है इसके अलावा महिलाओं के मासिक धर्म में भी बदलाव हो सकता है अब हम discuss करेंगे की dexamethasone tablet को कैसे लेना recommended होता है dexamethasone tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है देकसा में थासोन टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना देकसा में थासोन टैबलेट को लेना शुरू नहीं करना चाहिए अब हम दिसकस करेंगे की देकसा में थासोन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए टीबी होने पर, डाइबिटीज होने पर, वाइरल या फंगल इनफेक्शन होने पर, थाइरोइड की बीमारी होने पर, पेट में अलसर होने पर, किड्मी या लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर, औस्कियोपोरोसिस होने पर और मायस्थेनिया ग्रेविस होने पर आध हम डिसकस करेंगे कि देक्सामिथासोन टैबलेट की वज़े से होने वाले साइड इफेक्स को कैसे कम किया जा सकता है देक्सामिथासोन टैबलेट की वज़े से हड्डिया कमजोर हो सकती है इसलिए हड्डियों को मजबूत बनाये रखने के लिए आपको कैल्शियम से भरपूर खादय पदार्थों जैसे दूद और कच्ची हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन अधिक करना चाहिए या आप कैल्शियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स भी ले सकते हैं। इसके अलावा कच्चे फलों, सब्जियों व सलाद का सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए और हर रोज एक्सरसाइज करनी चाहिए। देक्सामिथासोन टैबलेट एक स्टेरोइड दवा है जिसके सीरियस साइड इफेक्स हो सकते हैं। देक्सामिथासोन टैबलेट को डॉक्टर वजन बढ़ाने के लिए लेने की सला कभी भी नहीं देते हैं। महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को डेकसा में थासोन टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका डेकसा में थासोन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।